कब तक? 2020 हम देख चुके हैं, 2021 को और हम देख रहे हैं विकराल होते हुए, 22-23 का लोग हिसाब मांग रहे हैं कि क्या होगा, जाएगा कब ये?
ये लोग जो हिसाब मांग रहे हैं, जरा इनसे पूछिए कि आप जब कोरोना को मज़ाक बना रहे थे तो क्या हुआ? लोग लोग मज़ाक बना देते थे, मास्क पहनने वाले को लोग कहते थे भाग भाग इसको कोरोना है।
ये तो बात।
अरे बेचारा वो कोरोना से बचने के लिए किया है तो लोग उसी को कोरोना बोल रहे थे, मज़ाक बना दिए थे इस तरह से। मीम्स बन रहे थे कि कोरोना तब चला गया। इसमें हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि कोरोना से हम लोग ने जंग जीत लिया, पता नहीं उनको किसने बोल दिया था कि जंग जीत चुके हम। नहीं तो अभी ये जो कोरोना है ये पीक पकड़ेगा मई पंद्रह से बीस तक, और मई मई के बाद ये डिक्लाइन होना चालू करेगा और ये जाएगा आपका सितंबर मतलब अगस्त तक ये ये सेकेंड वेव शांत होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो महीना गैप कीजिएगा बस, नवंबर तक थर्ड वेव आ जाएगा।
हम्म।
लेकिन थर्ड वेव से हमें उतना घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब तक थर्ड वेव आएगा भारत के 10 से 15 परसेंट लोग कोरोना होकर ठीक हो चुके रहेंगे और लगभग 30 परसेंट जनसंख्या, 40 परसेंट जनसंख्या जो है उसे कोरोना हो मतलब वैक्सीन लग चुकी रहेगी। और जो छोटे बच्चे हैं जो कुल जनसंख्या में लगभग 15 परसेंट है, उन लोग को कोरोना होगा ही नहीं। तो केवल ऐसे लोग बचेंगे 25 से 30 परसेंट जिन्हें कोरोना का डर है। तो इन लोग को मास्क वगैरह पहना पहना के रखें।
हम्म।
अभी तो हमारे 80 परसेंट लोगों को डर है, तो थर्ड वेव में केवल 30 परसेंट लोगों को डर लगा, क्योंकि उस समय तक वैक्सीनेशन बहुत हद तक कंप्लीट हो चुका रहेगा।
हम्म, हम्म। हम्म। डबल म्यूटेंट पर भी कई सवाल हैं कि ये क्या है, समझ में नहीं आ रहा है, कहीं सुना है, आप ही के मुंह से सुना, कहीं और से सुना, लेकिन इस पर जीरह बहुत हो रही है, चर्चा बहुत हो रही है।
ये डबल म्यूटेंट ही ज्यादा जान ले रहा है, जो चाइना से आया था।
हम्म।
म्यूटेंट का मतलब होता है किसी चीज में बदलाव लाना। हम लोग में भी म्यूटेशन होता है। आप आज से हम लोग करोड़ साल पीछे अगर हम लोग जाएंगे तो हम लोग का कान बड़े बड़े होते थे, हम आदि मानव की तरह ऐसे चलते थे। तो हम लोग म्यूटेट होके ये रूप लिए हैं। म्यूटेशन उसे कहते हैं कि जब किसी एक जीव के बहुत सारे वंशज आएंगे ना, तो लाखों वंशज होने के बाद एक कुछ ना कुछ चेंजिंग आती है।
हम्म हम्म।
अब हम लोग में क्या है कि एक इंसान की औसत जिंदगी जो रहती है सत्तर अस्सी साल रहती है, इसलिए हमारा म्यूटेशन देखने में, हमारी एक करोड़ जनसंख्या में दोबारा देखने में काफी लंबा समय लग जाता है।
हम्म हम्म।
तो हम लोग में म्यूटेशन कम होता है।
हम्म।
और ये कोरोना एक आदमी के शरीर में दो तीन करोड़ कोरोना घुसा हुआ है, उसको क्या कीजिएगा, उसको लाखों है, तो उसमें म्यूटेशन होने में समस्या ही नहीं है, क्योंकि दस बीस करोड़ जब आपका आता है, इंसान ज्यादा जाता है तो खुद ही म्यूटेशन होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वो क्या है कि पहले से और खतरनाक हो रहा है। जैसे हम लोग आदि मानव से अभी सुधरे और खतरनाक हो गए लोग, अभी और आगे जाके और पता नहीं क्या क्या करेंगे हम लोग।
हम्म।
हम लोग में भी तो म्यूटेशन होता है। तो वो हिसाब तो रहा नहीं कि हम लोग पत्थर से शिकार करते थे, अब तो हम लोग राफेल से शिकार कर रहे हैं।
हाँ। हम्म।
तो वैसे ही कोरोना भी म्यूटेशन हुआ है और एडवांस हो गया है, अब वो और खतरनाक कर रहा है।
हम्म।
जो सात दिन में लंग्स को डैमेज करता था वो तीन दिन में कर रहा है। अभी बंगाल में तो ट्रिपल म्यूटेंट आने वाला है। जो चुनाव में लोग प्रसाद लेके आए हैं घर में, अब उनको समझ में आएगा पर डे पर डे बंगाल में अब पैंतीस से चालीस हजार मरीज मिलेंगे।
हम्म।
अब उन लोग को भी नहीं समझ में आ रहा था कि रैली में क्या करने जा रहा था। भैया आपको जिसको वोट देना है दो ना यार, घर में बैठे रहो ना। पता नहीं कि लोग भी रैली के लिए मर रहे, जैसे लग रहा था कि भगवान अवतार लिए हैं लोग।
हाँ, एक सवाल आ रहा है, कॉलर पूछ रहे हैं कि कोरोना के वैक्सीन का साइड इफेक्ट है क्या? लिए तो जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, कोई साइड इफेक्ट? क्योंकि आधे घंटे तक बिठाकर वही।
हम
हाँ।
हम आज वैक्सीन लिए हुए हैं और हम इंतजार कर रहे हैं हमको कोई बुखार उखार क्यों नहीं आ रहा है, दवा लेके बैठे क्यों आ ही नहीं रहा। और लोगों को बता दें हमने कोविड शील्ड ले रखा है जो सीरम इंस्टीट्यूट ने बनाया कोविड शील्ड, कोई दिक्कत नहीं आता है।
हाँ। हाँ।
अगर आपको बुखार से डर लगता है, मतलब आप अपने आप को सोचिए ना कि आप आप अपनी मानसिकता कक्षा पांच के लड़के की तरह रख लिए जिसको सुई या बुखार से डर लगता है, ये गलत बात है।
हाँ, हाँ।
ऐसी कोई ये एकदम हम खुद वैक्सीन लिए रखे हैं, हमने अपने सारे स्टाफ लोग को दिलाया वैक्सीन, ये जरूरी है, इसमें कुछ नहीं होता है।
हम्म।
हाँ, किसी किसी में क्या होता है कि बॉडी एडजस्ट नहीं करती है तो हल्का सा फीवर आ जाता है, तो दो रुपये का आता है पैरासीटामोल, खा लीजिए, जिंदगी से बढ़ के है, बुखार हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप अपने घर के चिराग बुझ जाएंगे तो पूछिए उन माँ बाप से जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है।
हम्म।
बुढ़ापे में जब वो लाठी लेके चलने की उम्र में कंधे पे बेटा का अर्थी लेके चले तो उन्हें भी याद आता है कि काश वैक्सीन दिला दिए रहते।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। इसलिए दोनों वैक्सीन लेनी जरूरी है। एक, एक सवाल आ रहा है और भी लोग समझना चाहते हैं कि वायरस किस तरीके से इंसान के अंदर प्रवेश करता है और जिसे कहते हैं थक्का बनाना या ये सारी चीजें लोग समझना चाह रहे हैं इसे, और इसे हम भी समझ, समझना चाहेंगे आपके जरिए कि ताकि हम ये कर पाए कि कफ या फिर खांसी को हम कोरोना सीधे मान लें या फिर हम समझने की कोशिश भी करें कि ये असर कैसे करता है।
पहले तो पांच दिन हम आपको पहले बताएं कि जिस दिन से आपको लक्षण दिखा पांच दिन तक तो आपको डेट डेट बाय डेट लिखना है। पहली दिन जिस दिन बुखार आया, खांसी आया, आप बुखार का टेम्परेचर लिखिए, अंठानवे है, मतलब निन्यानवे है कि सौ है उस दिन से। अगले दिन ठीक हो गया कोई दिक्कत नहीं, पांचवें दिन भी ठीक हो गया कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
तो अगर पांचवें दिन कंटिन्यू है तब आप समझिए कि आपको कोरोना के लक्षण आ रहे हैं। अब ये कोरोना काम कैसे करता है, तो देखिए इसमें कोई ज्यादा वो नहीं है, बस कोरोना ज्यादा खतरनाक नहीं है, इसके बाहर का जो स्पाइक प्रोटीन है ना, जो ये बाहर निकले रहते हैं, ये बहुत खतरनाक होते हैं सर।
हम्म।
ये स्पाइक प्रोटीन इसी के सहारे ये अंदर घुस जाता है। ये चाबी है, हमारे पूरे शरीर में इम्यून सिस्टम में ताला लगा हुआ है, कोई अंदर नहीं घुस सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब पता चला कोई आरबीआई की चाबी लेके घूम रहा है मुंबई में हेडक्वार्टर में, खजाना खाली कर देगा। बस यही है, ये ये कोरोना है जो ये चाबी लेके घूमा है।
हाँ।
और एक तो, तो पहली बात कोरोना की कमी नहीं है, उसके बाद इन ससुरों के पास चाबी की कमी नहीं है, एक चाबी काम नहीं करेगा दूसरा खोलेंगे सब।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो सबसे बड़ा चीज यही है चाबी का। लेकिन वैक्सीन क्या करता है, देखिए जैसे मान के चले किसी के पास चाबी है, अगर हम उस चाबी पे पकड़ के वेल्डिंग मार दे तो उसका डिजाइन बदल जाएगा चाबी का, अब वो ताला में घुसेगा नहीं, उसको गला दे मोड़ दे ऐसे करके, बस वही करता है वैक्सीन।
हम्म।
वैक्सीन क्या करता है, इस पे जाके सट जाता है, इसके चाबी के मुंह बंद कर देता है।
हम्म।
अब ये हमारे शरीर में रहेगा, चिल्लाएगा भैया हमको भी अंदर ले लो, रिसेप्टर, रिसेप्टर होते हैं रिसीव करने वाले, कहते हैं चाबी लगाओ हम तुम्हें रिसीव करके अंदर ले जाएंगे। तो वैक्सीन ये चाबी को बंद कर देता है।
हम्म।
अब कुछ लोग कह रहे हैं कि ये वैक्सीन से नपुंसक हो जाएंगे लोग।
हम्म।
अरे भैया ये चाबी बंद कर रहा है, नपुंसक कहाँ से हो जाएंगे?
हम्म।
ये फेफड़े के लिए बनाया गया है, आपके इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम को कहाँ से ये डैमेज करेगा, हमको नहीं समझ में आता। अब ये क्या चीज है ना कि हमारा हमारा शरीर जो है ना वो बाहर की चीजों को आने नहीं देता है बॉडी में। जैसे बाहर का कोई चीज आएगा ना तो शरीर सबसे पहले क्या करता है, बुखार लगा देता है। बुखार एक अलार्म है हमारे शरीर का।
हम्म।
जिस तरह से स्कूल में घंटी बजती है, सारे लोग को पता चल गया कि छुट्टी होने वाला है या लंच हुआ है, या उसी तरह हमारे शरीर में बुखार है। अगर बुखार आ रहा है ना तो समझ जाइए कि कोई ना कोई एंट्री मारा है।
हम्म।
तो जैसे कोरोना एंट्री मारता है ना तो शरीर बुखार लगा देता है।
हम्म।
तो बुखार से घबराना नहीं है, ये बुखार रहना जरूरी है।
हम्म।
अगर बुखार है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हमारे पूरे पूरी बीएसएफ फौज, हमारी जो आर्मी है ना, पूरी खड़ी है कि कहाँ से घुसा है ये, और वो तो मेन अटैक किया है फेफड़ा पे।
हम्म। हम्म।
तो ये बुखार रहना भी जरूरी है, ऐसा नहीं है घबराना नहीं है।
हाँ।
लोग कह रहे हैं कि वैक्सीन आने से बुखार होता है, भाई अच्छा है, वो वैक्सीन बहुत बेहतरीन काम कर रही है। मतलब वैक्सीन अंदर आया है, हमारी बॉडी को पता चल गया कि कोई अनजान आदमी आया हमारी बॉडी में, वो बुखार लगा के पूरी बॉडी को उठा रहा है कि देख देख कौन आया है यहाँ पे, और वो जाके सारे ताल, अब वो लेके रेडी रहता है, कहाँ है वैक्सीन, कहाँ है, कब आ रहा है कोरोना, कोरोना।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे कोरोना आता है सारे का रिसेप्टर उड़ा देता है, चलो अच्छा खोलो यहाँ। और लोग बुखार से ही डर रहे हैं। हाथ दे भाई साहब आप।
हाँ हाँ।
और ये वैसे कुछ ऐसे, मतलब कुछ ऐसे लोग डर रहे हैं ना जिनका
चलिए, इस इस स्पाइक के बारे में आपने बिल्कुल Khan Sir, इस स्पाइक के बारे में आपने जानकारी दी, लेकिन ये 2020 वाले से ज्यादा खतरनाक है लग रहा है, ये ज्यादा चिपकने में माहिर है।
नहीं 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 नहीं, जो डबल म्यूटेंट है ना उसके साथ खराबी क्या है, वो ससुरा दो दो ठो चाबी लेके घूम रहा है, वो दो अलग अलग टाइप की चाबी लेके घूम रहा है।
अच्छा।
जैसे पहले जो कोरोना था उसके कोरोना के अंदर ये उसका आरएनए है, मतलब इसको ये फोटोकॉपी मशीन है अंदर वाला।
हाँ। हम्म।
पहले का जो कोरोना था उसकी चाबी कुछ ऐसी थी, सब में एक ही जैसे चाबी थी, लेकिन अभी का जो कोरोना है उसके पास एक ऐसे है तो एक ऐसे वाली चाबी है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
यही दिक्कत है, या तो इस ताला इस चाबी से खोल देगा ताला, या तो इससे खोल देगा, इस वजह से ये तेजी से घूम रहा है।
हम्म। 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 हाँ।
तो पहले क्या था कि हमारा कुछ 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 लोगों के इम्यून सिस्टम अच्छे थे, उसमें इस ताला से जो सिंगल म्यूटेंट था पहले, इससे चाबी, इस चाबी से खोलता था तो हमारा फेफड़ा एक तमाचा देता था, भाग यहाँ से सोचा तू हमारे फैमिली का नहीं, चले यहाँ से, तो उसको कहते थे कोरोना वॉरियर हो गया, जीत गया कोरोना से, इसको तो कुछ नहीं हुआ, एसिम्टोमेटिक, तो उसको मार के भगा देता था।
हम्म हम्म। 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 हाँ हाँ। हाँ।
और हमारा फेफड़ा इस तरह की चाबी को तो बहुत बढ़िया से थूरता है, लेकिन ये जो डबल म्यूटेंट है ना, ये दूसरा चाबी लेके आया है, तो हमारा फेफड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, उसको लगता है कि ये अच्छा आदमी है, इसको अंदर ले चलो, तो इसको कहते हैं डबल म्यूटेंट, एक इधर एक इधर।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म
अब हमारी जो वैक्सीन बनी है ना, वो तो इस तरह के चाबी को थूरने में कामयाब थी, तो लेकिन देखा यह गया है कि वो वैक्सीन इसको भी अच्छे से मतलब चाबी को तोड़ दे रही है, तो इसी को कहते हैं डबल म्यूटेंट।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जो बंगाल में घूम रहा है वो ट्रिपल म्यूटेंट, उसका कुछ अलग ही शेप है, उसका उसके में वो तीन तीन चाबी लेके घूम रहा है, किससे नहीं खुलेंगे, कहीं ऐसा ना हो कोई मास्टर चाबी लेके घूमने वाला पैदा हो जाए।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।